स्क्रीन पर एक शख्स को देख रहे हैं आप, ये हैं नीदरलैंड के संभावित राष्ट्राध्यक्ष। चेहरा कुछ जाना पहचाना लग रहा है ना? बिल्कुल, ये हैं गीर्ट वाइल्डर्स। एक बड़ा राजनीतिक उलटफेर हो रहा है यूरोप में और यूरोप इस वक्त बड़ा ही हैरान है, क्योंकि एक तरफ देखने को मिला अर्जेंटीना के डोनाल्ड ट्रंप जीत चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ ये देखा जा रहा है कि नीदरलैंड के डोनाल्ड ट्रंप ये भी जीत की तरफ बढ़ रहे हैं। जानेंगे क्यों यूरोप हैरान भी है और परेशान भी है, क्योंकि इन्होंने पहले ही बहुत सारा ऐलान कर दिया है और इस वजह से यूरोप के अंदर खलबली है। पर माना जा रहा है कि राइट विंग के ये नेता क्यों जीत रहे हैं, जानेंगे यहाँ क्या चल रहा है। तो वहीं सबसे बड़ी खबर, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। ये अमेरिका के एक जनरल हुआ करते थे। डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन में इन्हें अच्छा खासा पदवी मिला हुआ था। इसे कई बार मैड डॉग के नाम से भी बुलाया जाता है। अब इनका एक सिद्धांत था। क्या सिद्धांत था? जिस किसी से मिलो उसको मारने का प्लान रेडी रखो। अब ये बातें अभी हम लोग क्यों कर रहे हैं तो आपको बता दें, स्क्रीन पर एक दूसरा आर्टिकल देखिए। भारत के ऊपर पहले तो अमेरिका की मीडिया ने आरोप लगाया कि भारत खालिस्तानी अलगाववादी नेता पन्नू को मारना चाह रहा था न्यूयॉर्क में, और वहीं दूसरी तरफ व्हाइट हाउस की प्रवक्ता ने भी इस बात को कहा कि हमने भारत के साथ साझा किया है इसके बारे में। अब इसके बाद भारत ने क्या जवाब दिया है, जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। मैंने इस खबर की शुरुआत में ही आपको कहा कि इस शख्स को आप जानते होंगे। इस शख्स को आप ऐसे जानते होंगे क्योंकि ये वो हैं जिन्होंने बड़े खुले तौर पर नुपुर शर्मा का सपोर्ट किया था। और अभी क्या हो रहा है ना, अभी देखने को मिल रहा है कि नीदरलैंड में 150 सीटों वाले निचले सदन में जो एग्जिट पोल यहाँ की बता रही है, 35 सीटें ये जीत चुके हैं, यानी इन्हें बढ़त देखी जा रही है। कहा जा रहा है कि अगला गठबंधन तो बनेगा और गठबंधन बनेगा तो नया शासक ग्रीट ही होंगे। अब ग्रीट के नया शासक बनने से यूरोप में परेशानी क्या है, तो आपको बता दें इन्होंने कुछ ऐलान किए हैं। उन सारे ऐलानों की वजह से यूरोप के अंदर हाहाकार मचा हुआ है। इनका पहला ऐलान है कि नीदरलैंड यूरोपीय यूनियन से निकल जाएगा। इन्हें कहा जाता है नीदरलैंड का डोनाल्ड ट्रंप। अब दूसरी बात, ये एकदम कट्टर दक्षिणपंथी नेता हैं। इन्होंने कहा कि डच होंगे फिर से नंबर वन और हमें अपना देश वापस चाहिए। इनका कहना है कि हम अपने देश में कोई भी शरणार्थी नहीं आने देंगे और हम डच सीमाओं पर प्रवासियों को रोक देंगे। ग्रीट का क्या मानना है? ग्रीट पूरी दुनिया को यही कहते हैं, असहिष्णु लोगों के प्रति सहिष्णु होना बंद कर दो। ग्रीट की राजनीतिक विचारधारा एकदम से धूर दक्षिण पंथ वाली है। खैर, यूरोप में टेंशन इस बात की हो गई है कि नीदरलैंड भी अगर यूरोपीय यूनियन से निकलता है तो इसका असर बहुत लंबा होगा। खैर, उसकी बात करेंगे फिर कभी किसी और वीडियो में कि नीदरलैंड अगर यूरोपीय यूनियन से निकलता है तो क्या असर पड़ेगा। पर अभी फिलहाल बात करते हैं, इस वक्त अमेरिका और भारत के बीच में ना एक बड़ा गर्मा गर्म टॉपिक चल रहा है और ये टॉपिक मीडिया में बहुत ज़्यादा उछल रहा है। कुछ घंटे पहले मीडिया में एक खबर आती है और फाइनेंशियल टाइम्स कहा जाता है कि यहाँ पर सबसे पहले ये पोस्ट आती है और इसमें कहा गया कि अमेरिका ने आरोप लगाया भारत के ऊपर कि आपके यहाँ से पन्नू को मारने की साजिश रची गई, न्यूयॉर्क में पन्नू को मारने की साजिश रची गई, लेकिन अमेरिका ने इसे फेल कर दिया है। अब ये बात पहले मीडिया में आई, एक मीडिया से दूसरी मीडिया, तीसरी मीडिया, मीडिया मीडिया में फैली और फिर उसके बाद कथित तौर पर जो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कटिंग, इसके अनुसार व्हाइट हाउस ने भी कहा कि हमने भारत सरकार से कंसर्न जाहिर किया है, हमने इस मुद्दे पे बात की है और अपनी बात भारत सरकार के सामने रख दी है। अब भारत सरकार ने इस मुद्दे पर क्या जवाब दिया है उस पर बात करने से पहले कुछ चीज़ों को जान लेते हैं। पहली बात, क्या अमेरिका भी कनाडा के राह पर चल रहा है? तो आपको बता दें, जनरल मैड ये याद आ गए मुझे इस पूरे प्रकरण में। ये कौन है? तो ये अमेरिका के जनरल रह चुके हैं और ट्रंप प्रशासन में ये करीब करीब रक्षा मंत्री के पोजीशन पर थे। इनका क्या सिद्धांत था? इनका सिद्धांत था कि आपके पास ना प्लान रेडी होना चाहिए। आप किसी से मिलते हो, खूब अच्छे से मिलो, खुशी से मिलो, हाथ मिलाओ, हाय हेलो करो, लेकिन जिससे भी मिलते हो उसे मारने का प्लान रेडी होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि उस शख्स के अगेंस्ट में निगेटिव चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। अमेरिका की खुद की बात करें तो स्क्रीन पर एक कटिंग देखिए, इस कटिंग में आपको दिखेगा अमेरिका वो देश है जिसने अल कायदा के सुप्रीमो ओसामा बिन लादेन को पाकिस्तान में 2011 में एक सेफ हाउस के अंदर मारा। और आपको बता दें, अमेरिकन ड्रोन स्ट्राइक हुई लादेन के उत्तराधिकारी ऐमान अल जवाहिरी पर काबुल में 2022 में, और वो भी मारा गया। इसके अलावे अमेरिकन ड्रोन इसने हमला किया कासिम सुलेमानी, ईरान के कुर्द फोर्स के हेड के ऊपर, और ये किया गया बगदाद के एयरपोर्ट में 2020 में। मतलब दूसरे देशों के अंदर अमेरिका ने खुद कई सारे ऑपरेशन चलाए, पर अमेरिका तो अमेरिका है ना। अब भारत ने क्या जवाब दिया, तो आपको बता दें, भारत ने कहा है कि भैया हम तो सुन के खुद ही सरप्राइज हैं, ऐसा भी है क्या, हमने जाना तुमसे कि ये नेक्सस है, तो अगर ऐसा नेक्सस है तो हम जांच करेंगे और जांच करके जो रिपोर्ट आएगी उसके बाद कार्रवाई करेंगे। कहने का अर्थ ये हो गया कि भारत ने कहा कि अभी हम जांचेंगे, परखेंगे, समझेंगे, बूझेंगे और उसके बाद रिजल्ट सामने लाएंगे। पर अमेरिका ऐसा क्यों कर रहा है? इस वक्त भारत अमेरिका की तो अच्छी वाली दोस्ती है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, जब कनाडा ने ये आरोप लगाया था निज्जर के मामले में, तब एंड्रयू वॉटसन ने इसी तरह के स्टेटमेंट दिए थे और कहा था कि हम डीपली कंसर्न्ड हैं। और एक बार फिर इन्होंने कहा कि हमने भारत सरकार से ये साझा किया है। तो अमेरिका ऐसा क्यों कर रहा है? अमेरिका दरअसल हर एक का ऑप्शन तैयार रखना चाह रहा है। अमेरिका देख रहा है कि आज की डेट में चाइना को इन्होंने खिलाया पिलाया और चाइना इनके अगेंस्ट खड़ा हो गया ताकतवर देश के रूप में। कल की डेट में अगर चाइना और भारत मिल गए और यहाँ शांति हो गई और भारत ने कहा कि जी नहीं, हम चाइना के खिलाफ नहीं लड़ने जा रहे हैं, तो फिर अमेरिका भारत के निगेटिव पहलुओं को पकड़ कर रखेगा और इसका इस्तेमाल करेगा। हालांकि आपको बता दें, अमेरिका के ऊपर ये भी आरोप लगते हैं कि अमेरिका की एजेंसी CIA और पाकिस्तान के आईएसआई, इन्होंने मिलकर खालिस्तान मूवमेंट को पानी भी दिया था एक जमाने में। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।